Hello friend, welcome to my channel Desi food king. आज हम आपके लिए लाए हैं बिना मेहनत का मिठाई। तो आप हम आपको बिना मेहनत का ड्राई फ्रूट का laddoo बनाना सिखाएंगे और बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये मिठाई और सेहत से भरपूर। और सबसे बड़ी बात, जो डायबिटीज़ वाले हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छी मिठाई है, बिना चीनी का, और ये शुगर फ्री मिठाई बनाएंगे आज हम, बिना चीनी का ड्राई फ्रूट का laddoo. तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने ड्राई फ्रूट लिया, जो आपको ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो ले लीजिए। यहाँ पे मैंने काजू ले लिया है, अखरोट ले लिया है, पिस्ता ले लिया है, किशमिश ये मैंने ले लिया है, सूखी नारियल, खजूर, बादाम। आइए हम बिना घी और बिना गैस जलाए हुए ये ड्राई फ्रूट का laddoo कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मिक्सर जार ले लेंगे और हम इस नारियल को कट कर लेंगे। कट करके हम इसे छोटे छोटे पीस में मिक्सर जार में डाल देंगे। इस तरह हम इसे कट कर लेंगे छोटे छोटे पीस में। सबसे बड़ी बात, इसे हम बिना गैस जलाए और बहुत ही आसानी से ये laddoo हम बना लेंगे और स्वादिष्ट भी होता है। कोई कह ही नहीं सकता कि ये बिना गैस के ये laddoo बनाया आपने। तो एक बार बिना गैस का laddoo बना के ज़रूर खाइएगा और आप भी बनाइए, बहुत ही मज़ा आएगा। आप तो मेरी फैमिली ही हैं, तो फैमिली को सब कुछ बताना तो ज़रूरी होता है ना। तो बहुत ही आसान सा चीज़ है, मैंने सोचा क्यों ना आपको हम बता दें। और फटाफट मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और नए नए वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन का बटन दबा दें। जो भी वीडियो मैं बनाती हूँ एकदम घर पे सामान जो है यूज़ करते हुए वही हम बनाते हैं, ना कोई ज़्यादा महंगा ना कोई ज़्यादा सस्ता वाला हम वीडियो बनाते हैं कि आपके पास ये सामान नहीं है तो ये वीडियो हम नहीं बना पाएंगे। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि मेरे पास ये सामान नहीं है, तो जो आपके घर में जो आसानी से सामान मिल जाए आप उससे वीडियो बनाइए। ज़रूरी नहीं है कि हम पैसा ही लगा के सारा सामान बनाएं, ऐसा कुछ नहीं है। घर पे सामान रखा हो आप उसे भी बना सकते हैं। तो इसे हम मिक्सर जार में डाल के पीस लेते हैं। तो एक थाली लेंगे और सारे ड्राई फ्रूट हम इस तरह पीस के एक थाली में रख देंगे। तो इसी तरह हम सारे ड्राई फ्रूट मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। किशमिश को नहीं पीसेंगे क्योंकि वो बहुत ही मुलायम होता है, इसीलिए। तो ये सारे ड्राई फ्रूट, काजू, पिस्ता, बादाम, अखरोट, ये सब डाल के हम पीस लेते हैं। ये बादाम, अखरोट, ये सारे ड्राई फ्रूट हम डाल के एक बार मिक्सर जार में चला लेते हैं। तो इसको भी हम पीस लेते हैं। जो पीसा है मैंने ड्राई फ्रूट सारे, इसको भी हम थाली में ही डाल लेते हैं। सारे ड्राई फ्रूट हम इसमें मिक्स कर लेंगे, इसका पाउडर बना के।
थोड़े बहुत खड़े भी रह जाएंगे तो उसे कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसे खजूर को भी पीस लेंगे। खजूर का हम बीज निकाल लेंगे इस तरह, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इसमें हम डाल के इसको भी मिक्सर जार में चला लेंगे। इस तरह चाकू की मदद से इसका बीज हम निकाल लेंगे। बहुत ही आसान है बीज निकालना, बहुत लोगों को बहुत मुश्किल लगता होगा, पर इस तरह आप अगर देख लेंगे तो बहुत ही आसान होगा बीज निकालना। इसी तरह सारे बीज हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे ले लिया है खजूर को, और इसमें हम जो ड्राई फ्रूट और ये नारियल का बुरादा पिसा हुआ है इसे भी हम डाल देंगे इसी में, कि चिपके ना और साथ में ये भी चिपक जाए। अब इसे हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको भी अच्छे से पीस लिया है। अब इसे भी हम थाली में निकाल लेंगे इसी चम्मच की मदद से, और इसमें हम किशमिश डाल देंगे।
किशमिश।
अब यहाँ पे हम थोड़ा सा घी डाल देंगे। तो यहाँ पे हम अमूल का घी डाल रहे हैं। जो आपको घी आपके पास आपको चाहिए आप जो भी घी डाल सकते हैं। देसी घी का ही यूज़ करिएगा, हम तो यही कहेंगे, रिफाइंड में मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पे हम देसी घी का यूज़ कर रहे हैं। इस तरह हम हाथों की मदद से मिक्स करेंगे घी को और सारे ड्राई फ्रूट, नारियल, ये सब कुछ इसमें मिक्स कर लेंगे। अपने आप ही ये चिपकने लगेगा, आपको मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसमें खजूर से ही मीठापन आ जाता है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप चीनी ही डालें, इससे भी मीठापन बहुत ही ज़्यादा हो जाता है खजूर से भी। तो आप मीठा ना ही डालें तो ही सही है, क्योंकि मीठा डालने से ज़्यादा मीठा हो जाएगा। बहुत लोग शहद भी डाल देते हैं, तो आपकी इच्छा है शहद डालिए, पर मुझे यहाँ पे शहद नहीं अच्छा है, तो हम इस तरह ही खजूर का ही मीठापन अच्छा लगता है, तो हम इसलिए ज़्यादा मीठा इसमें कुछ डालते नहीं अलग से। आपके घर में डायबिटीज़ जो है, जिसको बच्चा हुआ है, इसके लिए यह laddoo आप बना सकते हैं। सेहत से भरपूर ये laddoo ड्राई फ्रूट का बन के तैयार होगा। तो इस तरह आप हाथ में घी लगाएं तो ठीक है, नहीं लगाएंगे तब भी ठीक है। तो ये देखिए कितना अच्छा ये laddoo बन के तैयार हो जा रहा है। आपको जितना बड़ा बनाना है बनाइए, छोटा बड़ा जो इतना आपको शेप अच्छा लगता है आप वो बना सकते हैं। तो ये देखिए laddoo मेरा, ये देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये laddoo बन गया है, बिना मेहनत का ये laddoo.
तो इसी तरह सारे laddoo हम बना लेते हैं पहले। तो फाइनली देखिए laddoo बनके मेरा एकदम ड्राई फ्रूट का बिना गैस जलाए ये laddoo बनके एकदम तैयार है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और सेहत से भरपूर। ड्राई फ्रूट का भी laddoo कह सकते हैं और नारियल का भी laddoo कह सकते हैं, दोनों का ही स्वाद बहुत ही अल्टीमेट आ रहा है। तो एक बार आप ज़रूर बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।